नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, हिंदू पंचांग के अनुसार आज यानी कि 5 अप्रैल को चैत्र अमावस्या मनाई जाएगी और इस साल की चैत्र अमावस्या की सबसे खास बात यह है कि यह अमावस्या इस बार शुक्रवार को पड़ रही है। शास्त्रों के अनुसार अगर चैत्र अमावस्या शुक्रवार के दिन पड़ जाए तो यह सोने पर सुहागा जैसा महासंयोग बन जाता है। अब इतना तो आप सब जानते ही हैं कि शुक्रवार का दिन देवी लक्ष्मी को समर्पित होता है। यही कारण है कि इस दिन का महत्व और भी ज्यादा बढ़ गया है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार अगर आप चाहें तो माता लक्ष्मी को एक ही दिन में बहुत प्रसन्न कर सकते हैं और साथ ही अपनी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण कर सकते हैं। इसीलिए दोस्तों, ज्योतिष शास्त्रों में लिखे कुछ ऐसे उपाय भी बताए गए हैं जिनको करने मात्र से आपकी सभी इच्छाएं पूरी हो जाती हैं। और इसीलिए आज की इस खास वीडियो में हम आपको चैत्र अमावस्या से जुड़ा एक ऐसा उपाय बताने जा रहे हैं जिसे करने से निर्धन भी धनवान बन जाएगा, साथ ही आपकी जो भी मनोकामनाएं होंगी वो भी पूर्ण हो जाएंगी। फिर चाहे वो मनोकामना आपकी धन, गाड़ी, खुद का घर आदि क्यों ना लेना हो, या फिर पैसों से संबंधित कोई परेशानियां हो उनको सुलझाना हो, या फिर कोई भी आपकी मनचाही इच्छा हो, वह शीघ्र ही पूरी हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं कौन सा है ये खास उपाय। दोस्तों, आपको शुक्रवार यानी कि अमावस्या की रात सोने से पहले एक लौंग लेनी है। उसके बाद आपको लौंग को अपने घर की छत पर जला देना है और मन ही मन अपनी सभी इच्छाएं और मनोकामनाएं बोल देनी है। दोस्तों, जली हुई लौंग को छत की ईशान कोण में आपको फेंक देना है। आपको बता दें कि यह उपाय आपको चुपचाप ही करना है, तभी यह उपाय सिद्ध होगा, क्योंकि किसी दूसरे व्यक्ति के देखने पर इस उपाय का असर खत्म हो सकता है और ऐसा करने से आपकी सभी मनोकामनाएं धीरे-धीरे पूर्ण हो जाएंगी और आपके घर में हमेशा मां लक्ष्मी का वास रहेगा। इसके अलावा दोस्तों, चैत्र अमावस्या को सूर्यास्त के समय घर के मंदिर या पूजा स्थल में गाय के घी का एक दीपक जलाएं। कहा जाता है कि इससे घर में लक्ष्मी जी और साथ ही साथ सकारात्मक ऊर्जा का वातावरण बना रहता है। चैत्र अमावस्या यानी कि आज सूर्यास्त के बाद घर में रखे तुलसी के पौधे के पास घी का दीपक जरूर प्रज्वलित करें और ध्यान रहे कि एक बार दिया जलाने के बाद उसे दोबारा हाथ ना लगाएं। ऐसा करने से घर में सुख शांति का माहौल बना रहेगा और अगर आप दोबारा उस पर हाथ लगाते हैं तो नेगेटिव एनर्जी का प्रवाह ज्यादा बढ़ जाएगा। इसीलिए उस पर एक बार आप दिए को जला दें तो उसके बाद आपको उसको दोबारा हाथ नहीं लगाना है, अगले दिन उस पर हाथ लगाना है। दोस्तों, बहुत ही कारगर उपाय हैं, आप जरूर करें, इससे आपकी मनचाही इच्छाएं जल्द ही पूर्ण हो जाएंगी। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी ये खास जानकारी या वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर भी कीजिए। मिलेंगे अगली बार एक नई खास वीडियो के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।